Video disclaimer, this video is only for entertainment purpose, so please don't take seriously. Hello guys, मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल RC Mashup में। गाइज आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक कमाल के Mashup रिएक्शन को। अगर आपको ये Mashup रिएक्शन की वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you. तो गाइज आगे की बात हम वीडियो खत्म होने के बाद करते हैं, तो चलिए इस कमाल के Mashup रिएक्शन की वीडियो की शुरुआत करते हैं। Hope you will enjoy.
Defence के अंदर एक अपना एक नाम बना रहा है पूरी दुनिया में, और उसके साथ साथ KASHMIR में उसने जो है आर्टिकल हटाना, जैसे कहते थे कि भाई ये तो इंटरनेशनल इशू है, KASHMIR के अंदर आप कोई डेवलपमेंट नहीं कर सकते जब तक मसला हल नहीं हो जाता। इन तमाम बातों को इग्नोर करके जिस तरह BHARAT ने KASHMIR के अंदर एक नए तरीके से अपनी एंट्री की है, उसके बाद अगर पाकिस्तानी या हम में से कोई उठ के खड़ा होता है कि हम तो BHARAT से जंग कर लेंगे, तो मैं खुद शौक हो जाती हूँ कि भाई आप हथियार बनाते नहीं हो, आप इंपोर्ट करते हो, वो बनाने वाले हैं, ठीक है। और अगर उनसे बात कर दें कि KASHMIR और BHARAT की, तो फिर हर बंदा कहता है कि सब पीछे पीछे हो जाओ, मैं अकेला ही जाके ना KASHMIR को ले आऊंगा। जैसे कि कोई गुलाब का फूल है जो कि कहते हैं ना एक पोट के अंदर लगा।
हिला देने वाली वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है।
500 का जॉर्डन 10 रुपए में कुछ मिल रहा है।
BHARAT है, भारती तो है
सही। यहाँ पे 150 रुपए के स्टॉल्स, ये स्टॉल नहीं है शॉल्स हैं पूरी।
BHARAT है, भारती तो है।
50 रुपीज के पर्स, 500-500 के कोट्स।
BHARAT है, भारती तो है।
देखिए 250 के जैकेट्स, 500 के दो।
और इसका जिम्मेदार एक ही शख्स है और वो है नरेंद्र मोदी।
india pakistan की जंग हो तो बेहतर है।
औकात में रहो, औकात में
बेहतर है जंग।
हाँ जी।
अरे जंगे तो मुल्क को बर्बाद कर देती हैं।
मुल्क आगे बर्बाद है।
बड़े नारे लगा लिए कि दूध मांगोगे खीर देंगे, KASHMIR मांगोगे तो चीर देंगे। मैं बताऊं?
हाँ।
pakistan पहले से खराब था, ये खराब रहेगा।
अब वक्त आ गया है कि हम तुमसे कान खोल के सुन लो, कान खोल के।
अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज?
हमें
KASHMIR इमरान खान ने आजाद किया, सब कुछ इमरान खान ने किया।
ये कब किया इमरान खान ने?
इमरान खान उसने कुछ छोड़ा नहीं है।
ये कब किया?
ये 3 साल उसने हुकूमत किया था, वो 5 साल का छोड़ा नहीं है। वो बोलता हम नवा pakistan बनाएगा। ये जब नवाज शरीफ
नया बनाना पुराना बना,
ये जब नवाज शरीफ आ गया वो दोबारा फिर पुराना हो गया।
कि हम तुमसे KASHMIR भी लेंगे और जरूरत पड़ी तो तुम्हें और तुम्हारी मोदी सरकार को चीर भी देंगे।
तुम्हारे बाप का KASHMIR है।
रुको जरा, सबर करो।
इंशाअल्लाह
मुल्क में है क्या?
अच्छा,
खाने के लिए मिल रहा है आवाम को?
नहीं।
आटा सस्ता है?
नहीं।
सस्ती है? कोई चीज सस्ती है?
नहीं। लेकिन जान तो महंगी है ना।
जान को क्या करना है जब तरस तरस के मरना है।
No. KASHMIR को लेके क्या फिर से जंग होगी?
ये तो होगा।
कल वाले वीडियो को लेके काफी भाई लोग बोले कि ये फेक इंटरव्यू है, शेख रशीद बैठा हुआ है इसमें। तो मेरे भाइयों, मैंने कब बोला वो असली इंटरव्यू है, फर्जी इंटरव्यू है, सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए लगाया गया था।
ऐसे नहीं चलेगा
कि दाऊद इब्राहिम अगर जिंदा होता तो फिजा खलीफा उसका इंटरव्यू कैसे करती, सिर्फ इतनी सी बात थी। बहुत सारे लोगों को पसंद आया लेकिन थोड़े से लोग नाराज हो गए। अब दाऊद इब्राहिम मरा या जिंदा है, इस खबर की पुष्टि तो कोई नहीं कर सकता। पाकिस्तान तो कभी करेगा भी नहीं जानबूझ के, क्योंकि पाकिस्तान तो ये एक्सेप्ट ही नहीं करता ना कि दाऊद इब्राहिम पाकिस्तान के अंदर है। ये तो उसका कोई फोटो या वीडियो वायरल हो तब पता चले कि वो सच में मरा है या जिंदा है। और मैं तो दिल से चाहता हूँ मर जाए, कीड़े पड़ पड़ के मर जाए। ये तो हो गया स्पष्टीकरण। आज फिजा खलीफा को और इन पाकिस्तानियों को फिर से KASHMIR याद आ रहा है, क्योंकि आजकल मोटा भाई बार बार पीओके पीओके कर रहे हैं, हमारे मंत्रिमंडल के लोग पीओके कर रहे हैं, तो पाकिस्तान की लुप लुप हो रही है।
धुआं तो वहीं से उठता है ना जहां आग लगी।
और जब मसला BHARAT pakistan और KASHMIR का हो तो मनोरंजन ना हो तो कैसे हो सकता भैया, हो ही नहीं सकता।
हाँ।
तो चलते हैं पाकिस्तान।
हम तो यही कहेंगे कि देखें, पहले तो पाकिस्तान ने कभी जंग की बात की नहीं है।
चल झूठा।
अच्छा,
अगर उन्होंने बात की है तो फिर उसका मुंह तोड़ जवाब देना हमें भी आता है।
मैं नहीं मानता।
तो बिलावल भुट्टो फिर क्यों कह रहे हैं हम तो फेल हो गए, KASHMIR का मामला पूरी दुनिया को समझाते रहे।
भुट्टो के मुंह से निकल गई होगी, वो सोया होगा।
सबके मुंह से ही निकलती है बात, और कहाँ से?
KASHMIR
मुंह से ही निकलती है बात, और कहाँ से?
KASHMIR.
इंडिया तो क्या हम चीन से भी लड़ सकते हैं, हम
गलती नहीं करने।
औकात में रहो।
बात वही आ गई कि हमारे हुक्मरान बेहिस्स हैं।
अच्छा,
अमरीकी डॉलरों पे, यूरोपीय यूनियन के पैसों पे पलते हैं। फलस्तीन के मामले के कुछ है बोल रहे हैं? नहीं बोल रहे, पैसे उनके खाते हैं ना।
धिक्कार है।
फलस्तीन के अंदर डेली बेसिस पे 202,000 के करीब मुसलमान बच्चे बच्चियां शहीद हो रहे हैं, उस पे चुप है। KASHMIR की बातें आ जाती हैं तो हमारा है।
वो इसराइल बाप लगता है ना उनका।
तेरा बाप आया।
नहीं बोल सकते ना।
अच्छा।
अमेरिका और इसराइल बाप लगता है, हुक्मरान कैसे बोलेंगे जब उनके उनसे पैसे लेते हैं, खाते हैं।
इंडिया के पार्लियामेंट से जी आवाजें आ रही हैं, KASHMIR हमारा है, पाकिस्तान ने नाजायज कब्जा किया, ओपनली बोल रहे हैं जी, ओपनली।
और इमरान खान को लाओ ना, वो बताएगा KASHMIR किसका है।
अच्छा,
वो बताएगा कि KASHMIR किसका।
जब इमरान खान था तब क्या किया उन्होंने? जब आर्टिकल
जब इमरान खान था ना, तो इंडिया वाले मार गए थे।
इसी को कहते हैं छोटे मुंह बड़ी बात, गप मारने में चैंपियन है ये आसमानी कौम।
इंडिया अमेरिका के पास गया है। नहीं नहीं, मेरी बात सुनो।
बोलने दे, बोलने दे, तकलीफ हुआ है बेचारे को, बोल बोल। हाँ।
नहीं नहीं, गलत बात है।
अमेरिका के पास
क्या किया है KASHMIR के लिए? क्या किया है KASHMIR?
KASHMIR किसके दौर में फरोशी हुई है? KASHMIR फरोशी किसके दौर में हुई है? इमरान खान के दौर में।
तो हुई है, इसीलिए तो हुई है।
कौम की सबसे बड़ी जिल्लत यही है कि हम नवाज शरीफ भी जिंदाबाद, इमरान खान भी जिंदाबाद, जरदारी भी जिंदाबाद, सारे मुर्दाबाद।
भाई, मेरी बात
सारा पाकिस्तान चोर ने बेच दिया।
हाय हाय।
अभी जो सही बंदा है वो जेल में पड़ा है, उसको बाहर निकालो सब कुछ हो जाएगा। अभी देखो आटा के क्या रेट चलते हैं, घी देखो, ये सब चोर है इधर बड़ा बड़ा हमारा लोग। जो सही बंदा है उसने जेल में डाला है। हाँ, KASHMIR इमरान खान ने आजाद किया, KASHMIR इमरान खान ने आजाद किया।
Are you comedy?
सब कुछ इमरान खान ने किया।
ये कब किया इमरान खान ने?
इमरान खान उसने कुछ छोड़ा नहीं है।
ये कब किया?
3 साल उसने हुकूमत किया था, वो 5 साल का छोड़ा नहीं है। वो बोलता हम नवा पाकिस्तान बनाएगा। ये जब नवाज शरीफ
नया बना ना पुराना बना,
ये जब नवाज शरीफ आ गया वो दोबारा फिर पुराना हो गया।
इंडिया से खबरें आ रही हैं KASHMIR ले लेंगे दोबारा से, क्या जंग होएगी?
इंडिया के लिए हम तैयार है, हमारा जान भी तैयार है। इंशा सिर्फ हमको बुलाएगा, हम जैकेट मैकेट पहन लेगा, उस जाएगा उधर। हाँ,
खाली पठान काफी है, बस खाली पठान काफी है।
हम
असली पठान का बच्चा होता ना तो BHARAT से लड़ने के बजाय पाकिस्तान से लड़ता। पाकिस्तान तुम्हारे 17 लाख अफगानी पठानों को निकाल के अपने मुल्क से बाहर फेंक रहा है। ऐसे ऐसे लोगों को भी बाहर फेंक रहा है जो कभी अफगानिस्तान गए ही नहीं है, जो पैदा ही पाकिस्तान में हुए, उनकी शादियां हो गई, उनके बच्चे हो गए, उन तक को निकाल के फेंक रहा है, उनकी औरतों की इज्जत लूटी जा रही है। और ये पठान का बच्चा करेगा BHARAT से जंग। असली पठान है ना, असली पठान, तो पहले उन अपने भाइयों के लिए लड़ो, फिर BHARAT से लड़ने की बात करना। तुम जैसे टटपुंजों को तो BHARAT यूं मसल के रख देगा।
पूरी पाकिस्तानी अवाम पाक आर्मी के साथ है।
चलिए वो आर्मी की बात होगी, लेकिन उनका ये कहना है, भारतीय मीडिया कह रहे हैं कि 2024 से पहले या 2024 में हम KASHMIR पर सर्जिकल स्ट्राइक करने वाले हैं।
और नहीं तो क्या।
पहले भी देखें वो आए थे सर्जिकल स्ट्राइक करने, वो जो इनका पायलट एक गिरा था उसका अभिनंदन, तो उसके मुंह तोड़ जवाब तो हमने दिया था।
हाँ। जी, अभिनंदन, हाँ जी। अच्छा,
अगर वो इस तरह की फिर दोबारा कोई गलती करने की कोशिश करता है तो इससे भरपूर हमारे पास भी सलाहियत है उसको मुंह तोड़ जवाब देने की।
ख्वाब भी देख लें, ख्वाबों पे कौन पाबंदी लगा सकता।
तो अब KASHMIR है किसका, आप बता दें।
देखें, कायदे आजम ने भी फरमाया कि KASHMIR पाकिस्तान की शाहरग है।
अच्छा
अच्छा।
अबे जाहिल के बच्चों, मेरी सारी बातें मानोगे तो पूरी जिंदगी ऐसे ही रोते रहोगे। मैं हिंदू होके हिंदुओं का नहीं हो सका तो मैं मुसलमानों का कैसे हो सकता हूँ? जाहिलो, मेरा बाप हिंदू था, मेरा दादा हिंदू था, मेरी माँ का नाम बढ़ाओ पठान सर, आप बताओ।
जिन्ना का परिवार एक हिंदू था, उनके माता का नाम मीठी बाई था, मीठी बाई ठक्कर। पिता का नाम था जीना भाई ठक्कर, दादा का नाम था पूंजा भाई ठक्कर।
ये क्या है?
तो शाहरुख तो हम हासिल करके ही रहेंगे।
अच्छा,
उसके लिए जदोजहद कर रहे हैं, इंशाल्लाह करते भी रहेंगे।
डिफेंस के अंदर एक अपना एक नाम बना रहा है पूरी दुनिया में, और उसके साथ साथ KASHMIR में उसने जो है आर्टिकल हटाना, जैसे कहते थे कि भाई ये तो इंटरनेशनल इशू है, KASHMIR के अंदर आप कोई डेवलपमेंट नहीं कर सकते जब तक मसला हल नहीं हो जाता।
370। हाँ।
इन तमाम बातों को इग्नोर करके जिस तरह BHARAT ने KASHMIR के अंदर एक नए तरीके से अपनी एंट्री की है, उसके बाद अगर पाकिस्तानी या हम में से कोई उठ के खड़ा होता है कि हम तो BHARAT से जंग कर लेंगे, तो मैं खुद शौक हो जाती हूँ कि भाई आप हथियार बनाते नहीं हो, आप इंपोर्ट करते हो, वो बनाने वाले हैं, ठीक है। और अगर उनसे बात कर दें कि KASHMIR और BHARAT की, तो फिर हर बंदा कहता है कि सब।
गाइज आपको यह Mashup reaction का वीडियो कैसा लगा, अपने थॉट को नीचे वीडियो के कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।